आप Exam Tour देख रहे हैं, बहुत सारा शिक्षक भर्ती को लेकर अपडेट है। सबसे पहले आप देखिएगा टीआरई थ्री के परीक्षा परिणाम के साथ कक्षा एक से आठ तक के विशेष शिक्षक होंगे बहाल, यानी कि उनहत्तर सौ उनासी पद दिया गया है, बहत्तर सौ उनासी सॉरी बहत्तर सौ उनासी पद दिया गया है। पूरा कुछ बता देंगे। अब इसमें कुछ क्राइटेरिया है विशेष शिक्षक का, उस पर भी चर्चा करेंगे। यहाँ पे आइए, गलत दस्तावेज से बहाल शिक्षिका का सेवा समाप्त, ये मोतिहारी से खबर है, लेकिन अभी एक ही आया है, दो चार पहले हुआ था वहीं। आगे देखिए, bpsc ने तीन को ज्वाइनिंग दिया, आप प्रिंसिपल और वहाँ के बीओ साहब मिले होंगे, शिक्षा विभाग के कुछ अधिकारी, और ज्वाइनिंग करा दिया गया पांच का। ये खेला चला। अब एक विद्यालय का तो खुलासा हो गया, लेकिन ऐसा बिहार में तो कई हजार विद्यालय हैं, अगर एक एक भी कराए होंगे, चलिए मान लेते हैं बहुत ईमानदार लोग हैं, प्रिंसिपल लोग नहीं कराए होंगे, लेकिन कुछ तो कराए होंगे, तभी तो ये बानगी देखने को मिल गया। आ, झा, झांसा के तीन शिक्षकों का वेतन रोका गया। यहाँ पे अध्यापकों के लिए स्पष्टीकरण की मांग कर दी गई। सासाराम का ये न्यूज है। स्नातक पास बेटियों के लिए बल्ले बल्ले, यानी स्नातक पास जो लड़कियां हैं उनके लिए अच्छी खबर है। अब थोड़ा सा आइए पहले विशेष शिक्षक को लेकर बात कर लें, उसके बाद देखिएगा बहत्तर सौ उनासी पदों पर इन लोगों का किया जाएगा। क्या क्या है, क्या क्या क्राइटेरिया है, इस बात को भी समझ लेंगे। सब कुछ यहाँ क्लियर करके लाए हैं आप लोगों के लिए। ये विशेष शिक्षक की बात है, ये नहीं कि ये सामान्य शिक्षक की बात है। इसमें क्या क्या रखा गया है थोड़ा सा ध्यान देंगे। जो विशेष शिक्षक हैं इसमें रखा गया है कि 50% आरक्षित पद पर महिलाओं के लिए और इन नियुक्ति में महिलाओं का कोटिवार 50% आरक्षण दिया जाना है। इन पदों के लिए शिक्षकों की कैटेगरी भी तय है। इसमें पूर्ण रूप से देखिएगा, इसमें पूर्ण रूप से दृष्टि बाधित, विशेष अधिगम, दिव्यांगता, बहुदिव्यांगता, प्रमस्तिष्कीय पक्षघात, श्रवण बाधिता, वाचस्य और भाषा दिव्यांगता, बौद्धिक दिव्यांगता और स्वनिर्भरता शामिल है। अभी राज्य के अधिकतर स्कूल में विशेष शिक्षक के पद खाली है, यानी इन सारे लोगों को इस पर करना है जो कि आपका विशेष शिक्षक बनेंगे। और विशेष शिक्षक, विशेष एसटीटी भी आयोजित होता है इन लोगों के लिए अलग से। तो अब आइएगा देखिएगा, राज्य के प्रारंभिक स्कूल में कक्षा एक से लेकर आठवीं तक के बहत्तर सौ उनासी किए जाएंगे। इसमें कक्षा एक से पाँचवीं तक के तिरपन सौ चौंतीस और कक्षा छः से आठ तक के सत्रह सौ पैंतालीस विशेष शिक्षकों की नियुक्ति होगी। इस संबंध में जल्द ही शिक्षा विभाग रोस्टर क्लियरेंस करके बिहार लोक सेवा आयोग को भेज देगी अधियाचना। और उम्मीद है कि जैसे ही टीआरई थ्री परीक्षा का परिणाम के साथ विशेष शिक्षक के पद पर नियुक्ति भी होगी। दिव्यांग बच्चों को पढ़ाने के लिए बेहतर शिक्षक मिल पाएंगे। यानी कि ये लोग दिव्यांग जो आ, स्टूडेंट हैं पूर्ण रूप से उनको पढ़ाने के लिए विशेष शिक्षक की नियुक्ति होगी। चलिए आगे आते हैं। अब आपका एक एक करके बहुत सारे लोग मेरे पे गुस्सा जाते हैं, कमेंट करते हैं कि आप क्यों इतना आवाज़ उठाते हैं और कोई मुद्दा बिहार में नहीं है। तो आपको मालूम होना चाहिए, यदि शिक्षा व्यवस्था सुधार हो जाए, सब लोग शिक्षित हो जाए, सब लोग समझदार हो जाए, तो अपना अधिकार समझ लेंगे। और जब वो अपना अधिकार समझ लेंगे तो उनको कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। इसलिए मैं इस पॉइंट पर लगा हूं कि इसकी जितनी कमियां हैं इसको दूर किया जाए। अब देखिए, बिहार सरकार गलती कहाँ की, ये कैसे मौका आ गया, तीन को मिला नियुक्ति पत्र, आप पांच को स्कूल में ज्वाइनिंग करा के आठ महीना सात महीना से वेतन उठ रहा है, किसी को कानो कान खबर नहीं लगी। तो प्रिंसिपल भी दस लाख बीस लाख लिए होंगे, मैं ये कह रहा हूं। और मैं समस्तीपुर से जाकर लाइव रहूंगा, प्रिंसिपल जो आनाकानी कर रहे हैं वो नहीं चलेगा। और आप देखे होइएगा मीडिया में लगातार अब चल रहा है। शुरुआत कौन आदमी किया, Exam Tour केवल एजुकेशन पर लगातार जो कमियां था उसको उजागर किया। अब बहुत बहुत धन्यवाद कि सभी मीडिया वाले दिखा रहे हैं और प्रतिदिन लाइव चल रहा है। मुझे पूर्ण खुशी है कि मेरा जो प्रयास है वो अब धीरे धीरे सफल हो रहा है, लेकिन आप लोगों का एक सहयोग चाहिए केवल। आखिरकार ये तो उजागर हो गया, ऐसा कहाँ कहाँ हुआ होगा, अड़तीसों जिला में हुआ होगा, तो शिक्षा विभाग क्यों नहीं जांच कर रही है? अभी तक ना प्रिंसिपल पर एफआईआर हुआ अभी तक, अब इसके बाद हो जाए, कल भी नहीं हुआ था, रात भर में कहीं हो जाए, आनन फानन में डीओ साहब कुछ और अलग बोल रहे हैं, ब्लॉक के अधिकारी कुछ और बोल रहे हैं, जिला के अधिकारी कुछ और बोल रहे हैं, प्रिंसिपल साहब कुछ और बोल रहे हैं, किन्हीं को पता नहीं कहाँ कमी हुआ। पहले आप समझिएगा, जब बताया गया कि जितने भी bpsc से बहाल शिक्षक हैं उनका थंब मिलाने के लिए प्रिंसिपल साहब जाएंगे और वह शिक्षक उनके साथ जाएंगे, वहीं गठजोड़ हो गया। प्रिंसिपल लोग सभी को मैं नहीं कह रहा हूं, प्रधानाध्यापक सभी को, बहुत लोग सम्मानित है, बहुत मेरे मित्र के पिता लोग हैं या उनके रिलेटिव हैं, उन लोगों को मैं देखता हूं, कुछ लोगों को, सबको मैं नहीं कह सकता हूं। बहुत सारे टीआरई की तैयारी करने वाले लोग हैं जो मेरे से जुड़े, उनके रिलेटिव है, उनके मम्मी पापा है प्रिंसिपल के पद पर। दो हज़ार चार हज़ार कम लग जाता है तो पॉकेट से वो लोग लगा देते हैं, लेकिन देखिएगा बैग का पैसा प्रिंसिपल लोग खा जाते हैं, एम मिड डे मील जो बनता है उसका पैसा खा जाते हैं। तो क्या ये दस लाख मिला तो ही नहीं लोगों को नियुक्त कर देंगे, ये अपने घर का कहीं नियुक्ति कर दिए होंगे, किसी से बीस लाख लेकर कर दिए होंगे। तो इसकी एक बार पूर्णतः टीआरई वन टीआरई टू का मैं भी आवाज उठा रहा हूं, सभी मीडिया वाले उठा रहे हैं, बिहार के जितने बड़े से बड़े मीडिया है, नेशनल मीडिया भी आवाज उठा रहे हैं, जांच होना चाहिए। अब आइए यहाँ पे करते हैं, ये आपका मोतिहारी का है। अभी पश्चिमी चंपारण से कोई नहीं फर्जी पकड़े जा रहे हैं, जबकि पश्चिमी चंपारण में सबसे अधिक फर्जी है। और वहां के ब्लॉक के जितने भी शिक्षा पदाधिकारी महिला पुरुष लोग हैं, महिला जी जो हैं, जो आधा आधा पेमेंट ले रही हैं, अब उनका भी कई सारा मैसेज मेरे पास आ रहा है, वो भी खुलासा धीरे धीरे करेंगे एक एक करके। अड़तीसों जिला पर मैं अब शुरुआत कर रहा हूं, जो होगा देखा जाएगा, बस आपका सहयोग चाहिए। और जो कमेंट करते हैं, जो दलाल लोग हैं, जो उसी पैसा से बहाली लेना चाहते हैं, कमेंट करते हैं, इससे क्या होगा देखिए धीरे धीरे क्या होगा। दस प्रतिशत ही हुआ लेकिन हंड्रेड परसेंट होगा, थोड़ा सा धैर्य रखिए। ये मोतिहारी का है, BPSC से नियुक्त कल-, कल्याणपुर प्रखंड के अंतर्गत उच्च माध्यमिक विद्यालय में कोयला ब्लॉक में एक शिक्षिका थी, स्वीकृति गुप्ता नाम था उनका, सेवा मुक्त कर दिया गया। ये आप देख लीजिए, डीओ संजीव कुमार ने पत्र जारी किया, एक किया गया। आ, संजीव कुमार आ, सब कुछ बता दिया गया। यहाँ पे देखिए 18 नवंबर से 23 तक योगदान देकर ये सब। अब आइए, पूर्व में 3 शिक्षिकाओं को किया गया था सेवा मुक्त, यानी एक और किया गया, 3 पहले किया गया था, 4 यहाँ से पकड़े गए। अब आइए यहाँ देखिएगा, BPSC शिक्षक नियुक्ति में नया खुलासा, अजीब नया खुलासा है। दूसरा, दूसरा शिक्षक नियुक्ति रूप से आ रहे हैं कई साल से स्कूल, 3 को मिला नियुक्ति पत्र, 5 को योगदान करा दिए। ये प्रिंसिपल साहब है, आइए लोग गोल मटोल कर रहे हैं। बीओ व एचएम से मांगा गया लिखित प्रतिवेदन, लिखित प्रतिवेदन क्या इन लोगों को तुरंत भेज देना चाहिए। इसमें प्रतिवेदन मांगिए, जांच पड़ताल कीजिए और ऐसे शिक्षकों पर, ऐसे प्रिंसिपल पर, ऐसे बीओ पर कार्रवाई होना चाहिए। और एक मैं आपसे हाथ जोड़कर विनती करता हूं, शिक्षा विभाग यदि इस वीडियो को देख रही है, शिक्षा विभाग तक ये वीडियो यदि पहुंचे तो एक बार आप प्रयास कीजिए, केवल एक नोटिस जारी कर दीजिए कि अब जांच होगा और जिस विद्यालय में फर्जी शिक्षक पाए जाएंगे और जिस ब्लॉक के जुड़ा हुआ वह विद्यालय होगा, वहां के ब्लॉक शिक्षा पदाधिकारी और आपके वहां के प्रिंसिपल को जेल कर दिया जाएगा और उनसे 5 गुना वेतन लिया जाएगा। अब देखिए कल ही सारा कुछ समाप्त हो जाएगा और उसके बाद 10 को जांच करके देख लीजिए, डर नाम का चीज इन लोग में नहीं है। कैसे वेतन उठा रहे थे, कुछ ना कुछ मिली भगत होगी। इसी तरीका से शिक्षक कैसे वेतन उठा लेंगे, ये सब चल रहा है खेल। अभी ये एक पकड़े गए हैं, अभी 6 लोग बाकी हैं। तो इस तरीका से शिक्षा विभाग एक करे, बिहार सरकार एक गाइडलाइन दे कि 100% जांच होगी और 10-15 ब्लॉक का ही करके देखिए ना, सभी लोग छोड़ के भाग जाएंगे जो फर्जी है। मैं तो ये कह रहा हूं कि इस सबको देखते हुए यही गलती टीआरई 3 में मत करिए बंधु, नहीं तो बिहार बर्बाद हो जाएगा। आपका सहयोग चाहिए। जो आकर अनलगर कमेंट करते हैं उनसे मैं यही विनती करता हूं कि आप जो फर्जी आदमी हैं, आप लोग पर भी सब कुछ कार्रवाई होगा। आप धीरे धीरे रखिए, आपका सब कुछ डाटा मैं धीरे धीरे इकट्ठा कर रहा हूं। और आप जो कमेंट वाले हैं, जो इधर उधर पैसा देकर नौकरी लिए हैं, कमेंट करते हैं, उनका भी डाटा कलेक्ट हो रहा है। और मेरा सबसे विनती है, वह चाहे बिहार के बच्चे हों, आप जानते हैं कि वह फर्जी है, उनके बारे में आप शिक्षा विभाग को बताइए या मेरे व्हाट्सएप पर आप कमेंट कर दीजिए, या जो यूपी के हैं, झारखंड के हैं या कहीं के भी हैं, आपको लगे कि आपके यहाँ के फर्जी कोई टीचर बने हैं तो आप जरूर बताइए। इससे लाभ क्या होगा, जो टैलेंटेड विद्यार्थी है उनका हकमारी नहीं होगा। ये मेरा पर्पस है। मेरा पर्पस ये नहीं है कि बिहार के हों, यूपी के हों, झारखंड के हों, कहीं के हैं, फर्जी फर्जी है, बस इतना समझिए। आगे आते हैं, स्नातक पास जो महिला है बिहार में, उनको पचास पचास हजार रुपया मिलता है। इकहत्तर हजार तीन सौ चौंतीस छात्रों छात्राओं को, पुरुष को नहीं मिलता है, छात्राओं को मिलेगी पैसा। अब देखिए यहाँ पे राज्य के विश्वविद्यालय में स्नातक पास परीक्षा होने वाले जिन छात्राओं ने ऑनलाइन आवेदन का सत्यापन हो चुका है उनके खाते में पचास पचास हजार रुपया के प्रोत्साहन राशि उपलब्ध। इस संबंध में शिक्षा विभाग ने विश्वविद्यालय को निर्देश दिया कि राज्य के विश्वविद्यालय में इकहत्तर हजार तीन सौ चौवन छात्राओं ने स्नातक परीक्षा में सफलता हासिल की। इसमें से चौवन हजार आठ सौ चौंसठ छात्राओं के आवेदन का सत्यापन कार्य हो चुका है। शेष सोलह हजार चार सौ नब्बे स्नातक पास छात्राओं के आवेदन का सत्यापन प्रक्रिया चल रहा है, यानी चौवन हजार के आसपास हो चुका है और सोलह हजार चल रहा है। किसी कारण से स्नातक पास जिन छात्राओं ने आवेदन शिक्षा विभाग के पोर्टल पर अपलोड नहीं किया है, नहीं हो पाया, उन छात्राओं को आवेदन आवेदन को समाप्त सप्ताह भर में पोर्टल पर अपलोड करने का निर्देश दिया गया। यानी कि एक सप्ताह और आप कर सकते हैं। एक सप्ताह के अंदर यदि आप नहीं किए हैं तो फिर से आप कर दीजिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा, आपको पचास हजार मिल जाएगा। अब देखिए स्नातक पास छात्राओं को पाने वाले पचास हजार रुपया प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। इसी तरह इंटरमीडिएट में छात्राओं को पच्चीस पच्चीस हजार रुपया प्रोत्साहन राशि उपलब्ध कराई जाती है। प्रावधान के मुताबिक स्नातक पास ये सब क्यों दिया जाता है? ये सब इसलिए दिया जाता है ताकि इन लोगों को ग्रेजुएशन पास करने का ललक लगे। महिला पहले बिहार में नहीं पढ़ती थी, अब पढ़ रही हैं, अच्छी बात है। आ, इंटर में भी दिया जाता है, मैट्रिक में भी दिया जाता है, क्योंकि ये लोग आगे बढ़े, ये लोग बहुत पीछे थे, ये लोग आगे बढ़े। लेकिन जिस तरीका से बिहार सरकार शिक्षक भर्ती कर रही है, जो व्यवस्था अपनाई गई है, जो नियम कानून अपनाया गया है, उससे लग रहा है कि कितना भी प्रोत्साहन राशि दे दीजिए महिला का एडमिशन हो जाएगा। लेकिन फर्जी शिक्षक को ज्ञान है नहीं, फर्जी शिक्षक पढ़ाएंगे कैसे? कई सारा फर्जीवाड़ा तो ये हुआ है, उनके स्थान पर दूसरा कोई एग्जाम दे दिया है। कई सारे फर्जीवाड़ा ये हुआ है, ज्वाइनिंग कोई और किया है, एग्जाम कोई और दिया है। तो एक बार आप जांच कराइए, थोड़ा सा थंब मिलाइए। थंब तो सबसे बड़ा गलत हो गया कि प्रिंसिपल के साथ स्टूडेंट चले गए, शिक्षक चले गए, तो वो जो एग्जाम दिए थे वो जाके मिला लिए, पढ़ा कोई और रहा है। ये बिहार में खेला हो रहा है। एक एक खेला पर प्रकाश डाला जाएगा। तो मेरे साथ या मेरे बात से जिनको लगे कि हाँ ऐसा होना चाहिए, छटनी होना चाहिए, वह इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगाएं, अपने गार्जियन को दिखाएं कि आखिरकार मेरा रिजल्ट नहीं हुआ, इसका कारण देखिए क्या क्या है। या, या आप बाहर से भी पढ़ते हैं तो आप दिखाइए कि आखिरकार जो ये गलतियां हुआ वो TRE 3 में ना हो। तो इसमें मैं शिक्षा विभाग से, bpsc से, बिहार सरकार से, तीनों से रिक्वेस्ट करता हूं कि पहले आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लें, 10 से 15 हजार विद्यार्थी पहले ही चढ़ जाएंगे। उसके बाद अगर आपको समस्या है वन कैंडिडेट वन रिजल्ट में तो एक बार वरीयता दे दीजिए। लेकिन सबसे ज़्यादा दिक्कत अगर है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के कारण जो डेली छट रहे हैं विद्यार्थी उसका है। उसमें विद्यार्थी का तो गलती है ही, साथ ही साथ शिक्षा विभाग और bpsc और बिहार सरकार को भी इस पर संज्ञान लेना चाहिए। लगातार रात दिन 24 घंटा चल रहा है लाइव, फिर भी आप लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं। आखिरकार ये क्या होगा बिहार का? तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताएं। जय हिंद।